बात को सुनिएगा, बड़ा सीरियस मैं बता रहा हूँ यार, क्योंकि काफ़ी लोग, लाखों करोड़ों लोग ऐसे हैं जो इस प्रॉब्लम से परेशान हैं और आप उसका एक सोल्यूशन निकालेंगे जो अभी पूरी दुनिया में कोई नहीं करता और आप करेंगे यार, मैं जानता हूँ कि आप करेंगे, क्योंकि ये यहाँ से बोल रहा हूँ यार, यहाँ से मुझे लगता है कि काफ़ी लोगों का भला हो जाएगा, करोड़ों लोगों का भला होगा। कहीं से भी मुझे सुन रहे हैं, देख रहे हैं, इस वीडियो को ध्यान से देखिएगा। देखिए दोस्तों, हाइड्रोसील जो होता है, गोली बोलते हैं जिसको, मैं उसके बारे में एक ऐसा बिजनेस आपको बता रहा हूँ और ये मैं जानता हूँ कि 100 में से 80% लोग इससे पीड़ित हैं, परेशान हैं, लेकिन कोई शर्म के मारे बोलता नहीं है। मैं आपको एक तरीका बताऊंगा, अंत तक वीडियो को देखिएगा, बड़ी इंटरेस्टिंग है, बड़ी सर्च करने के बाद मैं इस वीडियो को शूट कर रहा हूँ, ध्यान से देखिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए, जैसा कि आप जानते हैं कि जो हाइड्रोसील है, जिसको कि मतलब कि कौड़ी बोलते हैं यार, कौड़ी बोलते हैं, गोली बोलते हैं, जो गोली होती है, काफ़ी लोग होंगे मेरे दोस्त जो सोच रहे होंगे ये क्या मतलब इस तरीके की बात कर रहा है यार, ये तो मतलब अजीब वर्ड यूज कर रहा है। मैं गोली यूज कर रहा हूँ, गोली नाम ले रहा हूँ, आप समझ रहे होंगे कि मैं किस चीज़ की मैं बात कर रहा हूँ। तो उसमें दिक्कत क्या है, जैसे मेरे जैसे कोई लड़का है या फिर मेरे से थोड़ा छोटा है या बड़ा है या बुजुर्ग लोग भी हैं या जवान लोग भी हैं, तो जो गोली होती है ना, जो गोली होती है तो एक छोटा हो जाता है और एक बड़ा हो जाता है। होता है कि नहीं होता? आप ज़रा सोचिएगा यार, ठंडे दिमाग से सोचिएगा और बड़े ही प्यार से मैं आपको समझा रहा हूँ। शायद मैं एक ऐसा वर्ड मतलब यूज करूँगा जिसको सुन के आपको शौक लगेगा कि यार ये क्या बोल रहा है। जी हाँ, आपको जो गोली होती है एक छोटा हो जाता है, एक बड़ा हो जाता है। मान लीजिए किसी पुलिस भर्ती में जाते हैं या फिर किसी आ, आर्मी में जाते हैं या फिर मतलब किसी भी विभाग में जाते हैं, तो वहाँ पे आपका मेडिकल चेकअप किया जाता है। उसमें अगर कुछ निकल जाता है नुक्स तो फिर उसकी वजह से लोग नीचे रह जाते हैं, फेल हो जाते हैं, ऊपर नहीं जा पाते हैं, ठीक है। और ये एक ऐसा प्रॉब्लम है जो लड़का अपने माँ बाप से भी नहीं कह सकता है, मतलब कि दोस्त से ही कहता है, वो भी शर्माते शर्माते, समझ रहे हैं कि मैं क्या कह रहा हूँ। दोस्त से कह सकता है कि यार मेरा ये प्रॉब्लम है, और वो भटकते रहता है। और किसी डॉक्टर के पास भी जाने में शर्माता है कि यार मैं इन डॉक्टर के पास जाता हूँ तो पता नहीं क्या पूछेंगे, क्या करेंगे, मतलब कि उसको होता है ना थोड़ा शर्मिंदगी। तो मैं उसी का सोल्यूशन लाया हूँ, आप इसको घर पे भी कर सकते हैं और इसमें एक बहुत बड़ा बिजनेस है। जी हाँ, बिजनेस है और ये बिजनेस मुझे लगता है कि सबकी ज़रूरत है यार, मतलब हर किसी को ज़रूरत है। इंसान यदि फिट रहना चाहता है या फिर उसका ये प्रॉब्लम है हाइड्रोसील वाला, तो ये उसके लिए बहुत फ़ायदेमंद है। जी हाँ, मेरे साथ भी हुआ है, इसलिए मेरे को पूरा फील मतलब पता है, मेरे को मैं एहसास महसूस किया हूँ कि हाँ यार ये दिक्कत आती है, आपको भी आ रहा होगा। देखिए, जैसे जब जो गोली होती है ना, तो एक छोटा एक बड़ा हो जाता है, उसमें दिक्कत क्या होती है, काफ़ी जो बड़ा हो जाता है ना तो उसमें पानी आ जाता है यार। शरीर में जैसे हम पानी पीते हैं या फिर किसी भी तरीके से पेशाब जो होता है वो उसमें चला जाता है, एक बड़ा हो जाता है और वो धीरे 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 अपना जो है ना ठंडी के दिनों में या फिर गर्मी के दिनों में भी होता है, वो बड़ा होने लगता है।
और वो बड़ा हो जाता है, एक छोटा रह जाता है, जिसकी वजह से आदमी को चलने में दिक्कत होती है, उठने बैठने में दिक्कत होती है और एक अजीब सी सेंसिटिविटी होती है मतलब शरीर में, ठीक है ना, समझ रहे हैं कि मैं क्या कह रहा हूँ। तो उसको दर्द भी होता है, हल्का सा होता है, कभी मतलब कभी कभार हो जाता है। ये ऐसा नहीं कि इसमें दर्द के मारे चिल्लाते रहता है। जब वो बड़ा हो जाएगा ना काफ़ी, मतलब आधा किलो के जैसे बोल सकते हैं, मैं यार क्या वर्ड यूज करूं, मतलब उस तरीके का जब हो जाता है तो वो दर्द बहुत ज़्यादा करता है। लेकिन जब छोटा हो रहता है, बड़ा रहता है, मतलब मीडियम साइज में रहता है, मतलब कि हल्का सा डिस्कस मतलब वो रहता है, उन्नीस बीस बोल सकते हैं, हल्का सा उन्नीस बीस जब रहता है तो इंसान को सेंसिटिविटी होती है, एक दर्द होता है, एक ऐठन होती है, ऐसे बोल सकते हैं। तो उसका सोल्यूशन मैं लाया हूँ और इसमें बहुत बड़ा बिजनेस भी है। कैसे बेचेंगे वो भी बताऊँगा और कहाँ पे जाकर बेचेंगे वो भी बताऊँगा और कितने का आपका खर्च आएगा और महीने का मैं कह रहा हूँ कि पचास हज़ार आप कमाएंगे। जी हाँ, अब आप में से ये मत कहना कि भाई तू क्यों नहीं कर रहा है, पहले सुन लो मेरी बात, उसके बाद से आप डिसाइड कीजिएगा कि मैं क्या मैं सही कह रहा हूँ कि गलत कह रहा हूँ, ठीक है। तो दोस्तों, RkTull इस चैनल को बनाए हुए बस ढाई तीन साल हो गया, करीब करीब तीन साल हो गया, और मैंने काफ़ी ऐसे बिजनेस idea दे चुका हूँ जो आपके लिए बहुत फ़ायदेमंद है। आज जो बिजनेस लाया हूँ मैं, मैं गारंटी देता हूँ कि पूरे यूट्यूब में नहीं होगा। देखिए, आदमी फिट रहना चाहता है लेकिन वो ये काम नहीं करेगा जो मैं बता रहा हूँ। आप भी नहीं करेंगे, आप वीडियो देखेंगे फिर चले जाएंगे, मैं जानता हूँ, लेकिन यार आप कीजिएगा, यार कीजिएगा, फिट रहना है ना, शरीर को फिट रखना है तो इस काम को कीजिएगा। जीवन में कभी मतलब इस तरह का प्रॉब्लम नहीं होगा यार। मैं इस एक्सपीरियंस से बोल रहा हूँ, मैं कोई डॉक्टर नहीं हूँ कि मैं जो कह रहा हूँ वो शायद आ, मतलब कि लोग यूज ही करेंगे, लेकिन एक कोई दवाई भी नहीं खाना है, एक तरीका है, मैं वही आपको बता रहा हूँ। लंगोट का नाम सुने आप? मैं लंगोट पहनने की मैं बात नहीं कर रहा हूँ, पहले सुनिएगा मैं क्या कह रहा हूँ। लंगोट का नाम सुनेंगे, वही लंगोट जो पहनते हैं, मैं उसी की बात कर रहा हूँ। तो जो लंगोट है, अगर आदमी उसको पहने पहने तो वो फिट रहेगा, वो जानता है, लेकिन वो पहनेगा नहीं, उसको मिलता भी नहीं है। तो एक बिजनेस मैं आपको बता रहा हूँ, ये बिजनेस काफ़ी सर्च करने के बाद मैं दे रहा हूँ आपको, ध्यान दीजिएगा। आपको क्या करना है, किसी टेलर मास्टर के पास जाइए, टेलर मास्टर के पास जो कपड़े लोग सीते हैं उनके पास आप जाइए और वहाँ पे एक या दो दिन पूरे अच्छे तरीके से आप सीख लीजिए कि जो लंगोट है उसको सिला कैसे जाता है, कैसे सिला जाता है, ठीक है। बेचने का तरीका मैं एकदम परफेक्ट बताऊंगा, जो मतलब आपको ढूंढना नहीं पड़ेगा यार, कस्टमर कस्टमर आपके पास आएंगे, ऐसा तरीका मैं ढूंढ के लाया हूँ, ठीक है। तो पहले आप उसकी ट्रेनिंग ले लीजिए, दो दिन में सीख जाएंगे, एक घंटे में सीख जाते हैं लोग, दो दिन भी आप सीख जाएंगे तो सीख लीजिए। वैसे तो मुझे लगता है कि हर किसी के जो सिलाई मशीन है वो हर किसी के घर में अवेलेबल है, सबके घर में है। आजकल के ज़माने में तो सब कोई मतलब हाथ वाला या मशीन वाला या पैर वाला मतलब होता ही होता है, ठीक है। तो आपको क्या करना है, पहले उसको सीखना है, सीख लीजिए। आप सोच रहे हो कि मैं सीख के क्या करूँगा, जी हाँ, अपने लिए नहीं, आप लाखों लोगों की ज़िंदगी बचाएंगे, लाखों लोगों की, अगर ये सीख लेते हैं तो, ठीक है। आप उसको सीख लीजिए, और सीख करके आप लंगोट बनाइए। मुझे लगता है उसमें ज़्यादा कोई कारीगरी नहीं होती है। कटिंग किए और दो राउंड बस सिलाई होती है, एक ऐसे करके एक ऐसे करके, जैसे टी होता है ना, टी जैसे लिखते हैं हम, इस तरीके से उसकी सिलाई होती है, ठीक है। उसको सीख लीजिए यार, और सीख करके आप पाँच मिनट में एक लंगोटा तैयार कर देंगे। चलो दस मिनट मान लेते हैं, दस मिनट में आप एक लंगोटा तैयार कर देंगे। अगर मेरी बात को सुनिएगा, बड़ा सीरियस मैं बता रहा हूँ यार, क्योंकि काफ़ी लोग, लाखों करोड़ों लोग ऐसे हैं जो इस प्रॉब्लम से परेशान हैं, और आप उसका एक सोल्यूशन निकालेंगे जो अभी पूरी दुनिया में कोई नहीं करता, और आप करेंगे यार, मैं जानता हूँ कि आप करेंगे, क्योंकि ये यहाँ से बोल रहा हूँ यार, यहाँ से मुझे लगता है कि काफ़ी लोगों का भला हो जाएगा, करोड़ों लोगों का भला होगा। कहीं से भी मुझे सुन रहे हैं, देख रहे हैं, इस वीडियो को ध्यान से देखिएगा। देखिए, लंगोट सिल लीजिए और सिल करके उसको एक लंगोट बनाने में जानते हैं कितना खर्चा आएगा? दस रुपये। दस रुपये आएगा, सिर्फ दस रुपये। अब आप सोच रहे होंगे दस रुपये में, हाँ यार दस रुपये में। जैसे मान लीजिए जब जहाँ पे जो कपड़ा यूज होता है, कॉटन का यूज होता है, मतलब कॉटन वाला कपड़ा जो गोल सा एक रोल होता है, ठीक है, उसको आप खरीद लीजिए। एक लंगोटी की कीमत जो है दस रुपये आपको लगेगा, और उसको पचास में बेचेंगे तो भी बिक जाएगा। अब आप सोच रहे होंगे कैसे बिकेगा, बड़ी आसान तरीका है। जैसे पहले कैलकुलेटर समझा देता हूँ आपको करना क्या है, घबरा कर मतलब मत देखिएगा, शांति से देखिएगा। आपको करना क्या है, लंगोट बनाना आप सीख लीजिए। लंगोट बनाना आप जब सीख लेंगे तो आप घर पे जो मशीन है उस पर आप लंगोट बनाइए। अगर दस मिनट भी में भी अगर एक लंगोट बनाते हैं तो एक घंटे में आप छः लंगोट बना देंगे। बहुत आसान होता है यार, मैं बता तो रहा हूँ, बहुत आसान है, ठीक है। एक घंटे में छः लंगोट आप सिल देंगे, एक घंटे में छी देंगे, छिल, सिल देंगे तो मेरे, मेरा मतलब है कि आठ घंटे यदि ड्यूटी करते हैं तो आठ घंटे अगर इसको सिलते हैं तो मुझे लगता है कि काफ़ी ज़्यादा, काफ़ी ज़्यादा यानी कि पचासों लंगोट आप सिल देंगे एक दिन में। जी हाँ, अगर महीने में तीस दिन होते हैं, पंद्रह दिन आप काम कीजिए ये वाला, और पंद्रह दिन आप काम कीजिए जो मैं आगे बताऊंगा, पंद्रह दिन आप सिलाई कीजिए। पंद्रह दिन में अगर सिलाई करते हैं तो मुझे लगता है एक दिन में यदि आप पचास पीस भी बनाते हैं तो पंद्रह दिन में आप साढ़े सात सौ पीस बना देंगे। जी हाँ, साढ़े सात सौ पीस बना देंगे, बनाकर रख लीजिए। पूंजी कितना लगेगा मैं आपको बताता हूँ। अगर एक में दस रुपये लग रहा है ना, दस रुपये, तो आप साढ़े सात सौ इंटू दस यानी करेंगे तो मुझे लगता है कि पचहत्तर सौ रुपये करीब करीब लगेगा आपका मूलधन लगेगा, पचहत्तर सौ रुपये। अब अब बताता हूँ आपको कि इसको बेचना कैसे है और आप कितना कमाएंगे। देखिए, साढ़े सात सौ पीस को बेचने के लिए साढ़े मतलब पचास रुपये का रेट रखते हैं, एक पे पचास, एक पे मतलब पचास में एक देते हैं, पचास में एक, तो मुझे लगता है कि करीब करीब सैंतीस हज़ार रुपये होंगे। सैंतीस हज़ार यानी पैंतीस या सैंतीस हज़ार रुपये करीब करीब होंगे, मैं वैसे बता रहा हूँ, ठीक है। तो आपको क्या करना है, उसमें से अगर साढ़े सात हज़ार भी निकाल देंगे फिर भी आपका तीस हज़ार रुपये बेनिफिट है। पंद्रह दिन आपने काम किया, अब आप घूम करके बेचेंगे। घूम करके मेरा मतलब है कि आप वहाँ पे जाएंगे जहाँ पे मैं बता रहा हूँ आपको। आपको जाना कहाँ पे है, जहाँ पे लड़के लोग फील्ड पे जा करके तैयारी करते हैं आर्मी की, पुलिस की। आप जानते हैं आपके आसपास काफ़ी ऐसे जगह होंगे जहाँ पे लोग जा, लड़के जा करके तैयारी करते होंगे, वहाँ पे जाइए।
वो लड़के ढूंढते हैं यार कि कहीं से मिल जाए लंगोट हमें, कहीं से मिल जाए, वो सिल, सिलवाते हैं, दौड़ दौड़ के जाते हैं, ठीक है। वहाँ पे जाइए, एक दिन में यार मुझे लगता है कि सौ सौ डेढ़ डेढ़ सौ लोग एक जगह एक फील्ड पे दौड़ते हैं, लड़के दौड़ते हैं, ठीक है। अगर पचास पचास सौ सौ भी मतलब बिक जाता है यार पंद्रह दिन में, तो आपका साढ़े सात सौ पीस आराम से बिक जाएगा यार, क्यों नहीं बिकेगा? आपकी कमाई होगी तीस हज़ार रुपये। और कोई ऐसा काम नहीं करता है, ये भले वाला काम है। जो आपकी जो गोली है ना वो बिल्कुल फिट रहेगी यार, ये तो गारंटी है। क्योंकि किसी भी डॉक्टर के पास भी जाते हैं तो वो दवाई करने के बाद आपको लास्ट में वो यही बोलते हैं कि आप लंगोट पहनना शुरू कर दीजिए, ठीक है। तो ये हर कोई प्रॉब्लम है, हर किसी का प्रॉब्लम है। मुझे लगा कि नहीं ये बताना चाहिए। मैं जानता हूँ कि काफ़ी लोग होंगे जो कहेंगे मुझे बेवकूफ़ कि यार ये कौन सी बिज़नेस है, मतलब लंगोट का बिजनेस। लेकिन दोस्त समझने वाला इंसान समझ गया होगा कि मैं क्या कहना चाहता हूँ। ये करोड़ों लोगों की ज़िंदगी बचाएगा, ये गारंटी है, क्योंकि इससे हर कोई जूझ रहा है यार, इससे एक प्रॉब्लम है, ठीक है। और अगर वो सही समय से अगर शुरू कर दे और दौड़ भाग कुछ भी करे तो उसको कोई दिक्कत नहीं होगा, क्योंकि आजकल कोई हर कोई फिट रहना चाहता है। मुझे ये आइडिया बहुत अच्छा लगा, आपको कैसा लगा मुझे कमेंट में बताइएगा, ठीक है। मैंने हर एक चीज़ आपको बारीकी से समझा दिया है। अगर अभी भी कोई डाउट है तो मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं। और एक लाइक कर दीजिएगा यार, एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, क्योंकि आप सबको पता है कि मैं एक ऐसी वीडियो देता हूँ जो पूरे यूट्यूब में नहीं होता है, बिल्कुल नया कॉन्टेंट देता हूँ जी, बिल्कुल नया कॉन्टेंट, ठीक है। एक लाइक कर दीजिएगा यार, एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, ठीक है। Thank you.